तो बहुत बहुत स्वागत है मेरे सभी AFCAT aspirant का। तो फाइनली वो दिन आ गया और कल आप अपने exam के लिए प्रोसेस करने जा रहे हैं। सबसे पहले पूरे Major Kalshi परिवार की तरफ से और सौरभ सर की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कहते हैं कि एक गुरु होने के नाते मेरी जिम्मेदारी हमेशा बनती है कि लास्ट मिनट में आपके पास आऊं और आपकी ताकत, आपकी क्षमता को आपको रियलाइज कराऊं और उन कुछ प्रिकॉशंस और केयर्स को भी बताऊं जिससे आप अपने exam में बेहतर कर पाएँ और एग्जैक्टली AFCAT में अपनी सफलता सुनिश्चित कर पाएँ। ये फेज अहम है क्योंकि रिटन का स्कोर मैटर करता है, क्योंकि फाइनली अगर आपको मेरिट इन होना है तो रिटन में तो अच्छा करना ही है और एसएसबी में भी तो अच्छा करना ही है, बट अब रिटन का पहला नंबर है तो आज यहीं अच्छा करना है। तो चलिए शुरू करते हैं तेजी के साथ। तो Last Minute Tips में कई बातें हैं जो मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले दो शिफ्टों में पेपर है, फर्स्ट शिफ्ट है, सेकंड शिफ्ट है। 16, 17, 18 क्रमशः अलग अलग डेट्स पे आपके exam होंगे। किसी का फर्स्ट शिफ्ट में होगा, किसी का सेकंड शिफ्ट में होगा। रिपोर्टिंग बिफोर कर लें। ऑब्वियसली मैं यही कहना चाहूँगा कि भाई अगर 10 बजे का पेपर का टाइम है फर्स्ट शिफ्ट का, तो आप कोशिश करें कि एट ओ क्लॉक तक रिपोर्ट कर दें, जिससे अपनी जो डॉक्यूमेंटेशन की प्रक्रिया है, जैसे कि एडमिट कार्ड हो गया, आईडी प्रूफ हो गया, बायोमेट्रिक हो गया, फोटो कैप्चरिंग हो गया, सारी प्रोसेस आपकी ईजिली डन हो सके और काम क्वाइट रिलैक्स तरीके से आप exam सेंटर में प्रवेश करें। तो एग्जैक्टली 10 बजे वालों को मैं 8 बजे कहता हूँ, टेन टू ट्वेल्व आपका exam होगा, और जो 3 बजे का उनको मैं 1 बजे बोलता हूँ, जिससे थ्री टू फाइव कंफर्टेबली आप अपना exam डन कर सकते हैं। ये आपका exam शेड्यूल है जो आपको जो है शिफ्ट वाइज देना है, शिफ्ट 1 शिफ्ट 2। तो देख लीजिए आपका शिफ्ट क्या है और जरूर मेंशन करिए किस शिफ्ट में आप पेपर दे रहे हैं। साथ ही साथ डॉक्यूमेंट्स में भी ज़रूरी है, जैसे एडमिट कार्ड आप कलर्ड ले लीजिएगा, दो जो है कलर प्रिंट आउट लेके जाइएगा, आधार कार्ड भी ले लीजिएगा ओरिजिनल और प्रिंट आउट भी। One more photo ID card, जैसे पैन कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, कॉलेज आईडी हो गया, वैलिड आईडी में आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, कुछ भी है तो आप जो है इसको लेके ज़रूर जाएं। And two passport size photos भी आपको कैरी करनी होगी, ध्यान रखिएगा। जो फॉर्म में फिल किए हैं अगर वही वाली हो तो ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए। बाकी बाल पॉइंट पेन भी आपको एक लेके जाना है, क्योंकि रफ वर्क के लिए भी ज़रूरी होती चीज़ें, क्योंकि ठीक है सीबीटी फॉर्मेट में आपको देना है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, बट आपको जो है रफ वर्क के लिए भी ज़रूरी है। तीन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। तो important documents to carry when you are participating for the examination. Which section to begin with? Obviously मैं तो ऑर्डर यही रखता हूँ हमेशा कि जीके है या तो आता है या तो नहीं आता है, तो बहुत प्रेशर का सेगमेंट नहीं है। काफ़ी अच्छी टाइम सेविंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। शुरू के 5-10 मिनट में आप इसको डन कर सकते हैं। फिर इंग्लिश पार्ट है, ये भी काफ़ी फास्ट हो जाता है, जिस पर भी मैं यही कहना चाहूँगा कि ये भी जो है आता है या तो नहीं आता है, क्योंकि रीडिंग के पार्ट है उस पर बेस्ड आंसर्स है, तो ये भी फास्ट हो जाता है, टाइम सेविंग अच्छी हो जाती है आपकी। फिर फाइनली मैथ और रीजनिंग को आप एनफ टाइम देंगे, ठीक है ना, क्योंकि मैं ये मान के चलता हूँ कि आपके पास 2 घंटे हैं, तो आपकी कोशिश यही होनी चाहिए कि शुरू के 40 से 45 मिनट में आप ये 2 सेक्शन कंप्लीट कर लें अपना, जिससे जो आपका रेस्ट समय बचता है उसको कंफर्टेबली अपनी मैथ और रीजनिंग पे दें, जिससे आप अपना स्कोर हाई कर सकें और अपनी परफॉर्मेंस को रिटन टेस्ट में बेहतर कर सकें। तो ये मेरा ऑर्डर है। बहरहाल मैं फोर्स नहीं करता, आप जिस तरह से कंफर्टेबल हैं उस तरह से जाएं, बाकी आप जैसे कंफर्टेबल हों उस प्रोसेस से यहाँ पर जाएं। इंपॉर्टेंट में क्या है कि रीड क्वेश्चन केयरफुली, बिल्कुल हड़बड़ाइए मत, बहुत बड़ा exam नहीं है या बहुत टफ exam नहीं है, यूपीएससी नहीं कंडक्ट करती है, तो बिल्कुल क्वेश्चंस को आराम से पढ़िए, क्लैरिटी मिलेगी।
सारे ऑप्शंस को केयरफुली देखना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा गलती यही होती है कि आप कभी कभी आंसर जानते हुए भी गलत ऑप्शन पर टिक कर जाते हैं अपनी हड़बड़ाहट की वजह से या घबराहट की वजह से। वहाँ क्वेश्चन सही से पढ़ते नहीं इस वजह से आंसर कुछ का कुछ चला जाता है। तो इस पर भी ध्यान रखना है कि क्वेश्चंस भी अच्छे से पढ़ने हैं, ऑप्शंस भी पढ़ने हैं। टेक बैलेंस्ड रिस्क, और अगर आपको तुक्का ही लगाना है तो सोच समझ करके, ठीक है ना, जिस पे आप सिक्योर हों, कॉन्फिडेंट हों, और मैं कहूँगा अप टू नाइन्टी परसेंट हों, वही करें, क्योंकि फेक करने का कोई मतलब नहीं है। Be real in the examination, ये इंपॉर्टेंट है जिनको आपको ध्यान रखना है फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायोरिटी के हिसाब से। सेफ अटेम्प्ट की हमसे बच्चे अक्सर बात करते हैं, तो मैं यही कहूँगा कि देखिए हंड्रेड क्वेश्चन आपके सामने हैं, मोटा मोटा आंकड़ा ये मैं मान के चलता हूँ कि भाई सिक्सटी प्लस आपको तो लेके ही जाना है, और वो एक सिक्योर स्कोर है जो कि आपको मेरिट इन होने का भी रीज़न देगा। बट अगर ये सिक्सटी फाइव प्लस हो जाए तो मुझे लगता है कि ये बेस्टेस्ट स्कोर होगा। और ये बहुत बड़ी बात नहीं कि हंड्रेड क्वेश्चंस में आप दो घंटे में सिक्सटी फाइव प्लस नहीं कर पा रहे हैं, आप कर सकते हैं, बस खुद पे भरोसा और बिलीव के साथ आपको बढ़ना है। और जितना आपने पढ़ा है, अच्छा पढ़ा है, उसी के कॉन्फिडेंट तरीके से आप जाइए। और 195 मार्क्स का एक आंकड़ा जो मैंने रखा है नियर 200, उसको लेके आइए। Don't do this today, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, बिकॉज आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपको काम रहना है, रिलैक्स रहना है। इस दौरान सोशल मीडिया से जितना दूर रहें उतना आपके लिए अच्छा है, वो आपको बहुत रिलैक्सेशन देगा। बहुत ज़्यादा फ्रेंड से मत पूछिए प्रिपरेशन कैसी हुई है, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, कौन सा सेगमेंट ज़्यादा पूछा जाता है, इतना जानने का ज़रूरत नहीं है। इतने दिन में नहीं जान पाए तो यार एक दिन में जान के क्या ही कर लोगे, तो खुद को डिप्रेस करने का एक कारण बनेगा। तो जितनी तैयारी उसके तरीके से कॉन्फिडेंट होकर जाइए। नो लास्ट मिनट जो है मगिंग, मगिंग का एग्जैक्ट मतलब
रटे नहीं आखिरी में, आज आखिरी में।
हाँ, नो लास्ट मिनट मगिंग, बहुत ज़्यादा मगिंग करने की ज़रूरत नहीं है लास्ट मिनट में कि मार रट के बहा दे रहे हैं, वो आपको और कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। Don't get influenced by the someone, कोई भी ज़्यादा अनुभव जो देने वाले लोग आ जाते हैं प्लीज़ उनसे भी दूर रहिए। अभी आपका सेल्फ बिलीव, सेल्फ भरोसा ही आपको सफलता दिलाएगा। लास्ट मिनट में ऐसा कोई चमत्कार नहीं होने वाला है, जो आपने पढ़ा है उसी के सच्चाई से आप सफलता तय कर पाएंगे। अच्छा खाइए, बढ़िया सोइए, एंड बिल्कुल जितने भी आपके एग्जाम से रिलेटेड कोलेट्रल्स हैं उनको इकट्ठा करिए और कॉन्फिडेंट तरीके से मुस्कुराते हुए योद्धा की तरह बढ़िए, फौजी बनने जा रहे हैं जी, और उस तरह से करके आइए। What to do one on exam day, what to do on exam day, तो बिल्कुल एग्जाम सेंटर में पहले पहुँचे वो मैंने आपको बताया ही नियमित टाइम से। Time management, divide the section, paper solve accordingly. जैसे मैंने शुरू में अपना प्लान रखा जीके, इंग्लिश, मैथमेटिक्स और रीजनिंग, आप भी अपना ऑर्डर बना सकते हैं, बट मुझे लगता है वो बहुत मैटर करेगा। Take your pace of solving question, ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप देखिए कि क्वेश्चन आप कितने देर में कर पा रहे हैं, क्या आपका टाइम गैप जा रहा है, ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है, तो प्लीज़ उससे भागिए, उन क्वेश्चंस को पहले अप्रोच करिए जिनको आप कर सकते हैं। Begin with the confidence, behave like a leader and take time on easy questions, ठीक है ना। जो बहुत ईजी क्वेश्चंस होते हैं उसमें ओवर हम कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कभी कभी, इस चक्कर में वो गलत हो जाते हैं, तो प्लीज़ वहाँ पे थोड़ा सा काम होके रिलैक्स होके, हाइपोथेटिकल नहीं होना किसी भी सिचुएशन में ना, एंग्जाइटीनेस भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट भी नहीं होना चाहिए। पेपर का मतलब काम, क्वाइट और रिलैक्स, मैच्योर परफॉर्मेंस होना चाहिए। Drink water and stay calm, बिल्कुल कहते हैं पानी बड़ा सपोर्ट करता है इन सब सिचुएशन में कि आप हाइपर जोन में ना जाएँ, तो उसकी भी मदद आप लेते रहें। तो फाइनली यही कहना चाहूँगा बच्चा, good luck to all of you and I have believe on you. मुझे आप पे भरोसा है, आपके पेरेंट्स पे आपको भरोसा है, और आपको तो खुद पे भरोसा है ही, और मुझे लगता है इतने ही भरोसे आपके लिए काफ़ी हैं ज़िंदगी में कुछ बेहतर करने के लिए और पाने के लिए। तो पूरे Major Kalshi परिवार की तरफ से और सौरभ सर की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। Wish you great great good luck. जाओ मेरे शेरों, फोड़ के आओ। पूरी पूरी शुभकामनाएं हैं। जितना पढ़ा है परफेक्ट है, बस उस हिसाब से आप परफॉर्म करिए। बाकी कोई और लास्ट टाइम क्वारीज हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए, मैं उसका आपको बेहतर जवाब दूंगा। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।